लोम्ली और कौवा लखनाव के जंगलों में एक बहुती बदमाश्ट लोम्ली रहा करता था वो ऐसे ही एक दिन कहीं घूम तैल रहा था तब उसे जमीन पे एक रोटी का टुपड़ा पड़ा दिखा वो बहुत खुश होकर रोटी की तरफ बढ़ने लगा और इतने में एक कववा आके उसकी रोटी उड़ा ले गया और जाकर एक पेड़ की टेहनी के उपर बैग गया मेरी चतुराई से तो जंगल का राजा तक डरता है तो तू किस खेट की मूली है कववे? रुक अभी तुझे उल्लू बनाकर तेरे मूँ से ये रोटी छीनता हूँ अरे मेरे दोस्ट तुम कितने हैंचम हो यार दुनिया में जानते हो तक पे अच्छा रंग कौन सा होता है काला और उपर से तुम तो एकदम काले कलुटे हो और धूप में कितना चमक रहे हो यार तुम काववा लो म 라 की बातें बहुत ध्यान से सुन रहा था लो मली ने फिर से कहा यार मैंने सुना है तुम इंदियन आइडिल में जाने वाले हो बहुत अच्छा गाना गाते होंगे तुम यार एक गाना सुना दो ना प्लीज प्लीज एक गाना सुना दो ना एक गाना बस एक गाना प्लीज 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 बस एक गाना सुना दो ना एक गाना प्लीज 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 किसी ने थोड़ी सी तारीश क्या कर दी तुम तो अपने आपको पता नहीं क्या तमजने लगे अधे तुम्हारा गाना तो बहरे भी नहीं सुनना पसंद करेंगे जी बढ़े आए हुँ तब देचारा कववा उदास होकर वहां से उड़ गया घर लोटकर दिन का किस्सा उसने अपने दोस्त को बताया ऐसे ही वो बदमाश लोमडी एक दिन फिर से जंगल में घूम रहा था तब उसे पेड़ पर एक और कववा रोटी के साथ बैठा दिखा अरे यार तुम कववे लोग किते स्मार्ट होते हो तुम लोग की चोश तो पीले रंकी मुझे तो लगता है तुम इस जंगल की सबसे अच्छी चुडिया हो और इस पीली चोश से तुम गाना तो बहुत अच्छा गाते होगे एक गाना गांके सुनाओ ना यार फ्लीज एक गाना सुना दो तब उस कववे ने उस रोटी के टुकड़े को अपने पैर के नीचे दबाया और गाना गाना शुरू कर दिया कोई मुझे जंगली कहे कहने कुजी कहता रहे हम तो गाना गाएंगे कां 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 अरे दादा बस बस करो बस बस बहुत अच्छा गाना गाते हो तुम अरे मेरे दोस्त तुमने मुझे बीच में क्यों रोख दिया अच्छा नहीं था क्या अरे नहीं नहीं ऐसी बात नहीं है तुम इतना अच्छा गाना गाते हो कि मैं चार लाइन ते ही समझ गिया कि तुम सुपर फिंगर हो मुझे ऐसा लगता है तुम गाने के साथ डांस भी बहुत अच्छा करते होगे एक बाद डांस करके दिखाओ ना प्लीज एक डांस वो तो मैंने टाइगर श्रॉफ से ही सीखा है इस रोटी के टुकड़े की वज़े से मैं डांस नहीं कर पाऊंगा रुको मैं इसको खा लूँ फिर तुम्हे डांस करके दिखाथा का का कोई मुझे जंगली कहे कहने कुछी कहता रहे हम तो जंगली है क्यों रे लोमर, तुम अपने आपको बहुत हीरो समझते हो क्या? अपनी होशारी और दिमाग लोगों को पागल बनाने के लिए नहीं स्तमाल करना चाहिए, समझे? ऐसा करके वो कववा वहां से उड़ गया और तब लोम्री को समझ आ गया कि लोग को बागल बनाने से कुछ हासिल नहीं होता कहानी दो बक्रों की लखनों के जंगलों में एक बक्रा घास चर रहा था अरे वहां नदी के उस पार की गास तो बहुत अच्छी लग रही है मुझे वहां जाके उसे चकना चाहिए वो सोच रहा था उस पार कैसे जए तब ही उसकी नजर एक लखड़ी के लट पर पड़ी जो महां बिची हुई थी मैं इसके सहारे नदी पार कर सकता हूँ वो लट की और बढ़ने लगा लट पर पैर रखते ही उसने देखा नदी के उस तरफ एक और बक्रा खड़ा हुआ था पहले मुझे जाने दो पहले तो मैं जाऊंगा नहीं नहीं लखड़ी पर पहले मैं चड़ा तो पहले मैं ही जाऊंगा तब पहला बक्रा सोचने लगा उसे अपनी नानी की कही एक कहानी याद आ गई दो घमंडी बक्रियां एक पुल पार करना चाहती थी पर एक दूसरे को रास्ता नहीं दे रही थी और फिर लड़ने लगी और इस कारण पानी में गिर गई इसलिए पहले बक्रे ने सबर से काम लिया और दूसरे से कहा देखो दोस्त ये लड़ने का टाइम नहीं है मैं यहाँ जुग जाता हूँ और तुम मेरे उपर से चले जाना ऐसा कहके पहला बक्रा जुग गया और दूसरा बक्रा उसके ऊपर से कूद कर दूसरी तरफ चला गया बहुत बहुत शुक्रिया दोस्त तुमने समझदारी से काम लिया ऐसे दोनों बक्रे समझदारी से अपने घर चले गए